आज हम इस वीडियो में public debt और private debt को डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Public debt का मीन क्या होता है? सबसे पहली बात, डेप्ट का मतलब क्या होता है? तो डेप्ट का मतलब होता है कि बोरोइंग फंड्स फ्रॉम अनदर। जब हम पैसे किसी दूसरे से उधार मांगते हैं, दूसरे से लेते हैं, फंड को इकट्ठा करते हैं, तो उसी को हम कहते हैं डेप्ट है, है ना। इन जनरल लैंग्वेज में भी हम यही जानते हैं कि उधार लेने को ही हम डेप्ट कहते हैं। सो public debt का मतलब क्या होता है? Public finance में जब भी हम बात करते हैं तो public finance में हमेशा चीज़ें गवर्नमेंट के थ्रू जाती हैं। मतलब public finance in the sense government की फाइनेंसिंग, गवर्नमेंट की रेवेन्यू, गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर, गवर्नमेंट की डेप्ट, सब कुछ गवर्नमेंट के हिसाब से होता है कि कंट्री के लिए वो जो कर रहे होते हैं, जो कंट्री की गवर्नमेंट होती है, करेक्ट। तो इसी हिसाब से जिस तरह पब्लिक रिवेन्यू गवर्नमेंट की रिवेन्यू होती है, उसी तरह public debt का मतलब क्या हो गया कि जब नेशंस की गवर्नमेंट फंड को बोरो करती है, उसी को हम कहते हैं public debt. मतलब फंड का वो फ्लो जो कि किसके थ्रू आया, गवर्नमेंट के बोरो करने की वजह से आया। तो जब कंट्री की गवर्नमेंट लोन लेती है, बोरो करती है, फंड उधार लेती है, तो उसको हम क्या नाम दे देते हैं, public debt दे देते हैं। So it is the total amount of money that is owed to the public by the government to meet the development funds. तो कंट्री में डेवलपमेंट करने के लिए, जो कंटिजेंसीज हैं उनको मीट आउट करने के लिए, डेफिसिट्स को ख़त्म करने के लिए, इन सब चीज़ों के रिगार्डिंग जब कंपनी वो उधार लेती है ना, उसकी फंडिंग को, उसकी अमाउंट ऑफ मनी को ही हम क्या कहते हैं, public debt कहते हैं। मतलब जितना भी पैसा आपने उधार के थ्रू, आपने मीन्स गवर्नमेंट ने उधार के थ्रू इकट्ठा किया है और उस पैसे को कंट्री की डेवलपमेंट के में लगा रही है, उसी को हम कहते हैं public debt, है ना। तो ये जो होता है public debt जो होता है, ये एक सोर्स है इनकम का, किसकी, गवर्नमेंट का। देखिए वैसे पब्लिक रेवेन्यू में पब्लिक बोरोइंग नहीं आती है, public debt नहीं आता है, पर बेसिकली, कि अगर कोई फाइनेंशियल क्राइसिस है, कोई वॉर है, कोई इमरजेंसी है, या डेफिसिट का कंडीशन होती है, मतलब घाटा हो रहा है गवर्नमेंट को, एक्सपेंडिचर ज़्यादा है, रिवेन्यू कम है, तो उस केस में इन कंटीजेंसीज को मीट आउट करने के लिए ये डेप्ट जो है उनके लिए सबसे इंपॉर्टेंट सोर्स बनता है, क्योंकि इसके थ्रू वो फंड को क्रिएट कर पाते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि ये जो public debt होता है वो एक्चुअली फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन है या फाइनेंशियल लाइबिलिटीज़ है किसकी, गवर्नमेंट की। मतलब गवर्नमेंट की ऑब्लिगेशन जो उसको पे करना है, उसकी जो लाइबिलिटीज़ कि जो उन्होंने उधार लिया उसको जो पे करना है, वो हमारा क्या बनता है, public debt बनता है, राइट। तो देखिए public finance में सिंपल सी चीज़ है, गवर्नमेंट, कंट्री की जो गवर्नमेंट है जब अपनी फंडिंग या अमाउंट ऑफ मनी जो इकट्ठा करती है वो किसके बेसिस पे करती है, उधार लेके करती है, बोरो करके करती है, तो उसी को हम कहते हैं public debt. तो यहाँ पे हम ये कह सकते हैं कि जो ये पूरा public debt है बेसिकली वो क्या है, वो टोटल अमाउंट ऑफ मनी है। मतलब जितना भी गवर्नमेंट में लोन लिया है वो किसी भी लेवल की गवर्नमेंट हो, चाहे वो फेडरल हो, चाहे वो स्टेट हो या फिर लोकल गवर्नमेंट हो, किसी भी लेवल ऑफ, किसी भी लेवल की गवर्नमेंट हो, उनके थ्रू लिया गया जितना भी बोरोड अमाउंट है, जितना भी उन्होंने उधार लिया, ओ किया है, वो सबको, सबके टोटल को ही हम क्या कहते हैं, public debt कहते हैं।
तो यहाँ पे एक चीज़ और क्लियर कर दूँ, पब्लिक बोरोइंग और पब्लिक डेप्ट दो टर्म्स होते हैं जिसको सिनोनिम्स की तरह यूज़ किया जाता है, पर जनरली अगर इनको इन डेप्थ में समझेंगे तो ये दोनों स्लाइट से डिफरेंस हैं। Public Debt होता है क्यूमुलेटिव अमाउंट, जितना भी आप गवर्नमेंट का टोटल बोरोइंग्स उनकी है किसी भी लेवल ऑफ गवर्नमेंट की मान लीजिए, और एक सर्टेन पॉइंट ऑफ टाइम तक कि आज के टाइम तक गवर्नमेंट का इतना लोन है, तो वो हमारा पब्लिक डेप्ट में चला जाता है, वो सभी चीज़ों को इंक्लूड करके होता है। वहीं जो पब्लिक बोरोइंग होती है वो एक तरीके से एनुअल बोरोइंग को डिनोट करती है, वो ओवरऑल टोटल की बात नहीं करती है, है ना। तो वो आपका जो डेप्ट होता है, पब्लिक डेप्ट होता है, वो आउटस्टैंडिंग बोरोइंग्स के बारे में बात कर रहा होता है। इस तरह से पब्लिक डेप्ट और पब्लिक बोरोइंग थोड़ा सा डिफर करता है, पर हाँ इसको सिनोनिम्स की तरह भी यूज़ किया जाता है। अब हम बात करते हैं इनकी डेफिनेशंस की। तो डेफिनेशन में डॉल्टन ने क्या कहा? डॉल्टन ने कहा कि ये क्या है, इनकम को कलेक्ट करने का एक तरीका है। किसके थ्रू? पब्लिक, पब्लिक ऑफिसर्स के थ्रू। तो, अ, पब्लिक डेप्ट का मतलब क्या हुआ? पब्लिक से लिया गया लोन, उनके थ्रू गवर्नमेंट जो अपनी इनकम कलेक्ट करती है उसी को हम क्या कहते हैं, पब्लिक डेप्ट कहते हैं। वहीं पे जेके मेहता जी ने क्या कहा, प्रोफेसर जेके मेहता ने कहा कि ये अगर मॉडर्न, ये पब्लिक डेप्ट क्या है, बेसिकली मॉडर्न इंसिडेंट है, और ये प्रैक्टिकल फॉर्म में किस तरह से आ रहा है कि डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट की डेवलपमेंट हो रही है। मीन्स कि अगर पब्लिक डेप्ट को आप देखेंगे तो वो यूज़ कहाँ पे किया जाता है, नेशंस के डेवलपमेंट के लिए। बट ऑब्वियस सी बात है, डेफिसिट बजट आता कब है, जब आप खर्चे ज़्यादा कर रहे हैं, और गवर्नमेंट खर्चा ज़्यादा कर रही है, इसका मतलब गवर्नमेंट बहुत सारे प्रोजेक्ट्स ला रही है, नया इंफ्रा को बना रही है, नई चीज़ें कर रही है, जिसके लिए उनकी जो रिवेन्यू के सोर्सेज है वो कम पड़ रहे हैं, और वो क्या ले रही है, उधार ले रही है। तो ये एक तरीके से डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स के डेवलपमेंट का एक प्रैक्टिकल फॉर्म है, राइट। अब वहीं पे हम बात करते हैं कि पब्लिक डेप्ट के सोर्सेज क्या-क्या हैं, है ना। अगर ये उधार लेने की बात कर रहे हैं पब्लिक डेप्ट, है ना, मतलब कौन ले रहा है, गवर्नमेंट उधार ले रही है, तो ये जो उधार लेगी वो कहाँ से लेगी, कहाँ से बोरो करेगी। तो सोर्सेज ऑफ पब्लिक डेप्ट की जब हम बात करते हैं तो एक चीज़ तो हमें यहाँ पे क्लियर है कि पब्लिक डेप्ट मतलब ओवरऑल लाइबिलिटीज़ किसकी, गवर्नमेंट की, at a point of time. किसी पॉइंट ऑफ टाइम पे गवर्नमेंट की जो पूरी लाइबिलिटीज़ है, ओवरऑल लाइबिलिटीज़ को हम कहते हैं पब्लिक डेप्ट। अब ये जो उधार लेना है, ये ओवरऑल लाइबिलिटीज़ कहाँ कहाँ से आ सकती है, वो विद इन द कंट्री भी हो सकती है, आउटसाइड कंट्री से भी हो सकती है, और दोनों से भी हो सकती है। मीन्स जो बैंक है, अ, मतलब जो कंट्री की गवर्नमेंट है, वो जो उधार लेने जा रही है वो अपनी ही कंट्री में ले सकती है लोन, या अपनी कंट्री के बाहर आउटसाइड द कंट्री भी लोन, अ, ले सकती है, या इन दोनों से ही लोन ले सकती है। इन सबको ही हम पब्लिक डेप्ट कहते हैं और ये सारे ही उसके सोर्स में आ जाएंगे। इसी को नाम दिया गया इंटरनल और एक्सटर्नल सोर्स का। सो इंटरनल सोर्स क्या होता है कि जब कंट्री की जो गवर्नमेंट है वो फंड को बोरो करती है डोमेस्टिक करेंसी में, मतलब लोकल करेंसी में बोरो करती है। अब वो बोरो किससे करती है, इंडिविजुअल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन से, तो हम उसको कहते हैं इंटरनल सोर्स ऑफ बोरोइंग। मतलब क्या हो गया कि जब गवर्नमेंट लोन लेने जा रही है और लोन अपनी ही कंट्री में ले रही है, मतलब अपनी कंट्री की जो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, मतलब बैंक्स वगैरह हैं, उनसे ले रही है या इंडिविजुअल से लोन ले रही है, तो ये जब अपनी ही कंट्री में ले रही है तो अपनी ही करेंसी में भी लेगी, तो उसे कहते हैं लोकल करेंसी में लोन लेगी, तो उसको हम कहते हैं इंटरनल सोर्स, है ना।
अब यहाँ पे जो हम कह रहे हैं कि इंडिविजुअल से लोन ले रही है, तो इंडिविजुअल से लोन लेने का क्या मतलब हुआ कि क्या वाकई में गवर्नमेंट आती है और किसी भी एक इंडिविजुअल से बोलती है कि मुझे उधार चाहिए और फिर वो इंडिविजुअल गवर्नमेंट को लोन देता है? नहीं, इस तरह से नहीं होता है। बेसिकली हमने पहले भी कहा फिनांस में सिर्फ परसेप्शन चेंज करने की बात है। मतलब कि अगर बीइंग एन पब्लिक आप कहते हैं कि हमने ये गवर्नमेंट का बॉन्ड खरीदा, हमने गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज़ में इन्वेस्टमेंट किया, आप कहते हैं आपने इन्वेस्टमेंट किया, यही इन्वेस्टमेंट गवर्नमेंट के लिए क्या बन जाता है, लोन बन जाती है। उनके लिए वो सोर्सेज ऑफ रेवेन्यू हो जाता है कि इसी सिक्योरिटीज़ के बदले उनको पैसा मिल गया। तो बेसिकली जब आप, जब भी पब्लिक, कोई भी इंडिविजुअल किसी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में इन्वेस्टमेंट करता है, कोई भी बॉन्ड, कोई भी चीज़ गवर्नमेंट की परचेज करता है, तो बेसिकली गवर्नमेंट उस केस में क्या कर रही है, बोरो कर रही है उस पर्टिकुलर इंडिविजुअल से। और जैसे ही वो इन्वेस्टमेंट का टाइम पीरियड ख़त्म होगा, वो उसको विद इंटरेस्ट पैसा रिपे कर देती है, है ना। तो उसी को हम कहते हैं कि हाँ, इंडिविजुअल लेवल पे भी गवर्नमेंट बोरो करती है। तो जितनी भी सिक्योरिटीज़ में आप गवर्नमेंट इन्वेस्ट कर रहे होते हैं, बेसिकली वो बोरोइंग होता है गवर्नमेंट के रिगार्डिंग, क्योंकि वही उनका सोर्स हो जाता है, वहाँ से पैसे उनको आ रहे हैं। तो इसका क्या क्या सोर्स हो गया, बॉन्ड्स हो गए, ट्रेजरी बिल्स हो गए, special floating and other loans हो गए, या आरबीआई ने कोई सिक्योरिटीज़ इशू की हो तो वो हो गए। ये सारे ही क्या बन जाते हैं आपके इंटरनल सोर्स ऑफ बोरोइंग बनते हैं। जैसे आप देखते हैं गवर्नमेंट के गोल्ड बॉन्ड्स आते हैं, गवर्नमेंट बॉन्ड्स आ रहे हैं अलग अलग, है ना, गवर्नमेंट के ट्रेजरी बिल्स वगैरह हो गए। इस तरह की किसी भी चीज़ में आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, सो बेसिकली आप क्या कर रहे हैं, गवर्नमेंट को लोन दे रहे होते हैं बीइंग एन इंडिविजुअल लेवल। और समटाइम्स यही लोन गवर्नमेंट बैंकों से ले रही होती है कि इतना इतना फंड उनको चाहिए होता है, तो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हो जाता है, कंपनीज गवर्नमेंट जो आपकी कंट्रीज़ की कंपनीज हैं वो गवर्नमेंट को उधार दे रही होती हैं। तो ये सब इंटरनल सोर्सेज ऑफ बोरोइंग हो जाती हैं। वहीं पे एक्सटर्नल सोर्सेज की बात करें, नेक्स्ट हमारा तो एक्सटर्नल सोर्सेज होता है। तो ये क्या होता है, जब हम फॉरेन कंट्रीज़ से या इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से फ़ंड को बोरो करते हैं, उनसे उधार लेते हैं, तो हम उसे क्या कह देते हैं, एक्सटर्नल सोर्स कहते हैं। मतलब बाहर से, हमारे यहाँ से पैसा नहीं, हम बाहर से पैसा ले रहे हैं, ठीक है। तो ये कोई भी इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो सकती है, कोई भी इकोनॉमिक फोरम हो सकती है, कोई भी फॉरेन डोनर हो सकते हैं जो आपकी कंट्री के बाहर हैं, है ना। अब जब कंट्री के बाहर के लोग आपको पैसा उधार देंगे तो वो अपनी करेंसी में देंगे। तो generally external sources of external sources जो डेप्ट के होते हैं वो आपकी लोकल करेंसी में नहीं होते हैं। तो अगर हम बात करते हैं इंडिया की, तो इंडियन गवर्नमेंट जो है वो जो ये लोन लेती हैं, आपके एक्सटर्नल लोन का जो उनका एरिया वो कहाँ कहाँ से लेती हैं, कई कंट्रीज जैसे यूएसए, यूके, फ्रांस, जर्मनी, जापान, इस तरह की कंट्रीज़ से हमारी इंडियन गवर्नमेंट लोन लेती है। और इन्हीं के साथ वो इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से भी लेती है, like IMF, World Bank, IDA, इन सबसे आईबीआरडी वगैरह से हमारे क्या चलते हैं, लोन चल रहे होते हैं। तो ये इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हैं जिनका काम है कि लोन प्रोवाइड करना। तो ये इनसे जब हम हमारी गवर्नमेंट लोन लेती है तो उसको हम कहते हैं एक्सटर्नल सोर्स। तो पैसे उधार लेने के, मतलब गवर्नमेंट को पैसे उधार लेने के जो तरीके हैं वो इंटरनल और एक्सटर्नल, ये दोनों ही सोर्सेज हैं। क्लियर है।
अब अच्छा एक चीज़ हमें नॉर्मली समझनी चाहिए कि अगर बीइंग एन इंडिविजुअल हमें लोन लेना होगा तो हम कैसे करेंगे? हमें अगर ज़रूरत पड़ेगी तभी हम लोन लेंगे, है ना? इसका मतलब अगर हमने लोन लिया तो उससे हम कुछ ना कुछ अच्छा करेंगे, तभी तो हम किसी के उधार के पैसे से तो हम कोई अच्छा ही काम करेंगे, ज़रूरत का काम करेंगे, है ना? तो अब हम उधार लेंगे तो सबसे पहले हम कहाँ से लेते हैं? पहले हम अपने फैमिली मेम्बर, अपने रिलेटिव से पैसा मांगते हैं। जब हमें वहाँ से पैसा नहीं मिलता तभी तो हम कहाँ जाते हैं? बैंक्स में जाएंगे, किसी और थर्ड पार्टी से पैसे उधार लेंगे। तो सेम हमारे यहाँ पे भी होता है, पहले हम इंटरनल सोर्सेज को अप्रोच करते हैं, फिर हम एक्सटर्नल सोर्सेज को अप्रोच करते हैं, और समटाइम्स हम इंटरनल एक्सटर्नल दोनों जगह से लोन ले रहे होते हैं। क्लियर है? तो ये हमारा आता है public debt, मतलब गवर्नमेंट ने जो बोरो किया है, गवर्नमेंट ने जो लोन लिया है। वहीं पे हम बात करते हैं Private Debt की, टर्म्स आता है Private Debt, है ना, public debt and private debt. तो Private Debt क्या होता है? तो डेप्ट मतलब उधार लेना, मतलब बोरो करना, फंड बोरो कर रहे हैं आप। अब Private Debt का मतलब क्या होगी कि जब आप ये जो लोन है ना, ये जो आप उधार ले रहे हैं वो किससे ले रहे हैं आप? ये आप उधार ले रहे हैं ऐसी एंटिटीज़ से जो प्राइवेट एंटिटीज़ हैं, जैसे कोई बैंक है आपकी, कोई हेज फंड्स है, प्राइवेट इक्विटी फर्म्स है। आप गवर्नमेंट या पब्लिक इंस्टीट्यूशन से फंड को बोरो नहीं कर रहे हैं, आप किसी प्राइवेट एंटिटीज़ से जब फंड को बोरो करेंगे तो हम उसको कहते हैं Private Debt कहते हैं। मतलब एक तरीके से अगर सिंपल लैंग्वेज में कहें, जब गवर्नमेंट लोन ले रही है तो public debt हो गया, जब इंडिविजुअल लोन ले रहा है तो वो क्या हो गया, Private Debt हो गया। बहुत क्रक्स में आप इस तरह से समझ सकते हैं इसको। पर जनरली आप समझिए कि जब उधार आपकी किसी गवर्नमेंट एंटिटीज से नहीं, जब प्राइवेट, उन प्राइवेट एंटिटीज़ से लिया जाता है तो उसको हम कहते हैं Private Debt. अब यहाँ पे इसका मतलब ये नहीं कि हम बैंक्स वगैरह तो गवर्नमेंट एंटिटीज़ हो गई तो उनसे लोन लेना क्या Private Debt नहीं है? बिल्कुल है। तो इसमें जो बैंक्स हो गई आपकी, या कंपनीज़ के बॉन्ड्स हो गए, या कोई भी अदर क्रेडिट या मॉर्गेज का जो भी हमारा सीन है, मतलब किसी भी तरीके से हम उधार ले सकते हैं, वो सब हमारा यहाँ पे इंक्लूड हो जाएगा। इसीलिए हमने कहा कि किसी भी इंडिविजुअल लेवल पे जब हम उधार लेते हैं तो हम उसे Private Debt कह सकते हैं, है ना। जैसे public finance होता है, प्राइवेट फाइनेंस होता है, सेम इसी तरीके से public debt and private debt होता है। Private Debt में हम डेप्ट फ्रॉम फ्रेंड्स एंड फैमिली को भी इंक्लूड करते हैं कि जब अपने फैमिली से, अपने फ्रेंड्स से उधार ले रहे होते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, Private Debt कहते हैं। सो बेसिकली जब गवर्नमेंट उधार ले रही होती है किसी भी से, इंटरनल या एक्सटर्नल कहीं से होता है, तो उसको हम कहते हैं public debt. वहीं जब इंडिविजुअल लेवल पर उधार लिया जा रहा होता है किसी बैंक से या किसी एंटिटीज से, प्राइवेट एंटिटी से या किसी कंपनी से, और इन द फॉर्म ऑफ डेप्ट, वही चीज़ आपका जैसे बॉन्ड्स, डिवेंचर्स, शेयर्स, इस तरह से किसी भी चीज़ में करके आप ले रहे हैं तो उस सब चीज़ को हम Private Debt में कहते हैं। जैसे आप सीसी लोन ले रहे हैं या फिर आप ले रहे हैं टर्म लोन ले रहे हैं या किस इस तरह से कोई भी आप लोन ले रहे हैं, वो सब के सब Private Debt की कैटेगरी में आ जाते हैं। क्लियर है? तो ये हमारा public debt और Private Debt हो गया। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। Wish you all the best. Thank you so much.